क्या कर रहा है मैं बागल कहीं के कर दो कर द रहा है झाल कर दो दो लग्ट कर दो जलकारों कि अचि Users हुआ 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 हुआख हुआ हुआ ह के लिएक धाइए हुआ हुआ है नियुक्त पताने पर लडकियों को उटाकर ले कराना उन्हें एरास करना यह सब हमारे पुरानों में हैं यह सब और आने खताओं में हैं चलता आ रहा है यह गलत है तो कैसे और पुरान में यह भी कहा गया है कि लड़कियों से खिलवाड किया तो भले दस्सर वाला हो या निन्यानबे भाई वाला हो सजा तो जरूर मिलती है और यही होता आ रहा है यह धर्म है और धर्म में ऐसा ही होता है भरी सभा में जब महराज, मंत्रिगण, योधाओं और रिशिमुनियों के सामने एक औरत के कपड़े उतारे जा रहे थे तो इसका विरोध करे बिना बैठ कर देखने वालों को तो मरना ही था भीश्म को भी लेकिन सिर्फ अश्वत्थामा ने इसका विरोध किया और सबसे विनती की और इसी वज़े से वो युद्ध के बार भी जीवित रहा शायद यही है धर्म थोड़ा सबर करो भाबी बिलकुल टेंचन मतलो डॉक्टर जा रहे हैं भाई आभी आजाएंगे बिलकुल टेंचन मतलो जीजु को फोन किया है वो निकल गए आँ बेटा यहाँ मामा जी मेरे मा का आँ गई दस मिनिट में आ जाएंगी बेटा फिकर मत करो ठीक है नमस्ति कोई टेंचन की बात तो नहीं है ना तुम चिंता ना करो नॉर्मल डिलीवरी होगी कॉंग्रेस जी लड़की हुई है थैंक्यू डॉक्टर बहुत खोशी हुई है बेटा तुम्हारी बेहन हुई है अंदर जा कर देको जाओ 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 अब तक इतना रो रही थी ना तुम्हारे आते ही रोना बंद कर दिया अपनी बेहन का हमेशा इसे ध्यान रखना पिंकी प्रामिस पिंकी प्रामिस आखे हैं यह यह मशली वारक दे ए यह कटौरा वारक दे ए बगस भी वारक दे ए बगस भी वारक दे ए इसको टाके मुझे दे दे देख जो दूट ए इसे पकड़ यह मचली बहुत जल्द आपके हाथों में होगी काम होने के बाद बाकी के पैसे मिल जाएंगे हुआ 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 है अजिकना जड़ी है जिसे नहीं हो सक्षोर डेड़ी नहीं नहीं है बाई उठा ले किया हमें ये दो मचली एक साथ नहीं चाहिए अकेली मचली चाहिए सब्र रखो एक चाय बोल आई एक चाय मेरे ने भी एक चाय बोल सुनी जराओ देंगी क्या सबस्क्र हाओ सबस्क्राइब का रखो सुनी एक चाही हमें में इस वोल आई नहीं में बाई रखो ड्याओ आपन आता सबस्क्राइब हम दो है है ए तु जल्दिकारी लेग रहां हाँ हाँ ठीक है हुआ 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 हलो हाँ प्लेट वहां रहकर जूस की लो अच्छा फ्लाइट आगे क्या अबिटा आरही है जा रही है पर अपना बंदा दिखा ही नहीं दे रहा है आंटी हुआ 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 कितने टाइम लगता है इसा वेट कर रहे हैं बहुरत निकल रहे है चल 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 कार में बैठ चल्दी चल्दी स्टाट कर कार में सिर्फ तुम ही कपड़े बदल सकते हो दिदी तो क्या करूं टाइम नहीं है कि अधार देखो मेरा वेटा ही गया कितने दिन हो गए उसे देखे हुए है आगे अधार अगे अधार आगे अधार आगे तो चलो में तुम्हारी नजर उतारती हूं की नजर इसकी नजर उसकी नजर सब उतर जाएं कितने दुबले हो गए हूं अरे अच्छा ही तो हुआ हूं मॉआ मैं खाते दा खाते थे अब देखाना कैसी रूड़ गई जोड़ो ना मैं अपनी बात्चित बात में कीजेगा मुष्ट का समें पिता जारा है जल दिया है जजमान विवाह के लिए श्रावन्त रितिया के दिन मतलब ठीक आज के दिन तीन महीने के बाद बहुत ही अच्छा श्यूब महुर्थ है ठ श्री रस्तु शुभमस्तु अविग्णमस्तु स्वस्ति श्री चंड्रमाने ना श्री विकारी नामा संबत सरे वर्शा रितु श्रावन शुद्ध दश्मी के दिन सुब ठीक आठ बजे श्रीमती बेलागा कुंडी वेंकट राओ के जेश्टिस पुत्र चिरंजीवी बे अगना धी पतै नवहां वुम स्वस्ति नहाई जो पृष्रवा पूस्ति आपूशा विष्वेदा स्वस्ति श्ताकल यो अरह एक उस्रेक वाकुटी पैनाओ विधी चलो ओम एक दंताय वित्मय वक्रतुन्दाय धीमय तन्वोधन नत्ति प्रचोतयात यह वर्माला पकड़ी है है तुर्माला पकड़ी है हाथ परेन कि बापक्षे लाँ नहीं लाँ यदेन पूस्टे रहे है हम्म मुआ इंडर लग रही है कितने सुंदर लग रही है नातक मत कर क्यों इंगेश्मिंट के दस तिन पहले आने को कहा था दस मिनट पहले आते हैं क्या प्लीज एक्चुली अप्चा अरे बहुत तो सुनो अब शादी होने तक यहीं रहूँगा जा मैं तो नहीं मालूंगी प्रामेस शादी होने तक मैं यहीं रहूँगा अब मुस्कुराओ ना चल ठीक है जो मैंने घड़ी मंगवाई थी बुलाई क्या लास्टाइम जब मैं घड़ी लेकर आय था वो कहां गई वो वो गड़ी खो गई खो गई क्या जिसे गिफ्ट की वैल्यू नहीं उसे दे कर क्या करेंगे सॉरी हाँ ठीक है रो मत पताता तो मैंसी रोगी तुम्हारे लिए सेम घड़ी लेकर आयाँ यलो थेंक यू भया बस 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 ओके हुआ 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 है क्यों अब तक शिग्रेट ने खोड़ी क्या हरे मैंने कपकी छोड़ी सिग्रेट हाँ हम् पापा यह निननी पाथव अबोलो ना यह सम्मल के जल जाएगा वैसे एंग्लिश कोईट ने कहा था तो इतना ज्यादा सोच के तेरा ब्रेंस्ट्रें मत करा उसका मतलब यह है कि हमारी जिंदेगे में लाइफ लॉंग हमारे साथ रहने व़े कुछ लोग आते हैं वर लास्ट में हमारे साथ रहने के विंती करने पर भी वो छोड़कर चले जाते हैं और बताय बीन आने बाले और तुम चली जाओ कहने पर भी लास्त तक रहने बाले एक सिगरेटी होती है इतना लंबा मतलब है मुझे तर समझ भी नहीं आएगा लिखने वाला समझदार है इतना ही काफी नहीं है क्या पढ़ने वाला बयो को खो तो चलेगा इजए अरे ए कॉंन एठ अंदर कोई बी नहीं है आभी करण हो सकता है अंकल जी हुए तो तो फिर तू जाके कहो ल तू खोल हुम दोनों मिल कर खोले क्या बाथ बातरूम किसका है तू इस्टु खोल हैपी तू कहा जा रही है इधर आना तू बता दे ना अगरबदी चला रहे थे अरे बात्रों में कोई अगरबदी कुछ जलाएगा तरके मारे पता नहीं क्या-क्या बोल रहा हूं है अरे इस थाम पर तू रहा किसे आरे किसी ने देख लिया आप अच्छा रे रुग जाओ मैं सांस नहीं लेपा रहा हो है ना तुम जितने दिन नहीं थे ना मुझे आई सी लग रहा था कॉलेज में तो कितनी सारी बाते बनाते थे ने हाव मैं तुम्हारे बिना एक साल भी न में आ कर दिया तुम् expert आओगी तो यही होगा यह मुझे पता। इसलिए मेंने मना किया। और तुम्ने ही नहीं युएस में रहने के हर रोज मैंने बहुत-बहुत P9105larda मिज गृ किया। समझ कई न ही। तुम्हेर छीज बताओं क्या। लॉंग डिस्टन्स रिलेशन्शिप में एक मैजिक होता है दूर होने पर हर दुख पास आने के कुछ ही पलों में चला जाता है चला गया? अच्छा बैसे दीवार कुदने की आदक गई नहीं तुम्हारी एकमेट में उसी होता है हैपी अरे और यह क्या आओ मचा रहा थैए आराहू रुक एपी ..... क्यूह भोग रहै है है क्या हुआ ग्या ऐकन शब आद फोल घरकाल अरर प्या ग्या मस्ति कर रहा है कर दो कर दो बया प्रिया क्या हुआ प्रिया क्या हुआ प्रिया मैं तुम से पूछ रहा हूँ मैं प्रेगन फुब भया तो इसके लिए फांस ही लगा लोगी इस बार में शादी के तीन मेने बात बताती तो पूरे घर में त्योहर होता ना तो मुझे एक बार फोन दो अपना रवी के साथ बात करता हूं रवी नहीं है प्या मैं कुछ समझा नहीं रुवी का नहीं है प्या तो फिर कौन प्रिया बोलो प्रिया माँ पापा से तुम्हारे सास ससुर से चाहो तो जीजू के पैरों पर गिर कर मैं मना लूँगा वो कौन है बोलो प्रिया मुझे नहीं पता प्या कोई बात नहीं है प्रिया मुझे बता हो मैं देख लूँगा मैंने कहा ना मुझे सच में नहीं पता प्या तुम किसी पाटी में गई थी वहां कुछ भी हो प्रिया मुझे बता हो मैं कह रहा हो ना कि मैं देख लूँगा चाहे कुछ भी हो मुझे सच में नहीं पता प्या मैं तब से पूछ रहा हूं ना बार बार एक ही बात कह रही हो कुछ भी हो देख लूँगा मैं कह रहा हूं ना एक लड़की उसके जानकारी के बिना कैसे प्रेगनेंट हो सकती है तुम बोलो मुझे कुछ नहीं पता एक लड़की उसके जानकारी के बिना प्रेगनेंट कैसे हो सकती है पता है बताओ प्रिया पिंकी प्रॉमिस भेया, मुझे सच में नहीं पता कैसे हुआ ये क्या हुआ है, इतना अर्जेंटली क्यों बला है प्रॉमिस प्रॉमिस भी आपका रिष्टा लिखिये ब्रदर लिख रहे हैं लिए जब से आप यहाँ ना सबको वही लिख देखा है सुनो, इस्क्यूस में ब्रदर नहीं, अस्बें लिखिये, शे इस मय वाइफ सॉरी सेर शट आप शुट आप हूँ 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 जो हूँ गलत है लेकिन कर बेख्या सकते हैं इस बात को किसी को बताने के जरूरत नहीं है तुम कर चाह में अभी आता हूँ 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 क्या हूँ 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 एसे नहीं रोते हर लड़की से उस्वाइल जाने से पहले रोती है तुम लोग सब क्यों रो रहे हो पापा मा अजिए रोला रहे हो इसे रुख जाओ ना मा असल मैं तुम्हारे कारंद रोना शुरू हो गया पापा ज़र बताओ मैं रेडी करके ले आता हूँ अभी उसे के बारे में सोच रही हो उस सदमे से भाहर आ जाओ और आने वले कल के बारे में सोच तुम जिस घर में जा रही हो प्यार से ध्यान रखने वाला पती है कल से तुम्हारी नई जिन्दगी शुरू होगी मुझ पर भरुसा रखो तुम्हारे साथ जिन्दगी भर रहने वाला इंसान तुम्हारा साथ दे रहा है अगर वो साथ नहीं देता तो बात समझ में आती है तुम्हारे रोने के कारण अगर हम चिंतित हो जाए तो ठीक है देखो तुम रो रही हो तो वो कितना चिंतित हो रहे हैं मरने के लिए एक बड़ा कारण है तो काफी है प्रिया पर जीने के लिए एक इंसान का प्यार भी काफी होता है और तुम्हारे पास तो दो दो परिवार है बात को समझो प्रिया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो थे कि अब प्रिया तो दो अब जाधी को बिदाई तक पहुचा दिया तुम्हें जैसा का है वैसे सब भूल कर हैपी रहने की कोशिश करूंगे एदि पर एक है मेरे साथ यह वह आ है तुम ख़ुश रोगी ना कि जाओ प्रीया झाल झाल करें एक का अउट के लंदेना अबटना थीक्सराइज वार्ना अउट कर आउट करूंगें अब आउट चौक इसको है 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 अर्ड मिस्कर दिया यार है यार संप का लेकर जा रहे हो हम खेल रहे हैं कि अ एए बने देखो तो एए देखिदा आए आए आओ आओँगा ना मा आरे पागने, अ हमीदे और आए पागने? क्लोज मुझे ज्या निया बोलंग है? ठाँ फाह गले अजने है? अले से रोल्डा बोले है? क्लोज मुझे एंगे जा जो के जाए? । अर्षी निया अर्षी में तेन लुटे ग्या? म fijक्ष Boom पॉख तरwash जूग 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 हुआ पो हुआ कीmaking… हुआ वो इल्वल्ट.. ह ए significant हRo अ, हुआ ए हुआ इसे पेचानता है नहीं बता भाई हाँ हाँ याद आगया प्रिया इस लड़के गरम प्रिया है ना बहुत मैं इसे जानता हूं मुझे अच्छी लगती थी पर उसके अलाव और कुछ नहीं जानता मैं सच कह रहा हूं मैं उसको अभी मिला भी नहीं बात भी नहीं कि मुझे छोड़ दू प्लीज सच में उसके अलावा अमारे कॉलेज का एक सीनियर था जो उसकी पीछे पड़ा था बोलता था वो उससे प्यार करता है कि अइब उसक्त है कि कौने में तु कियो मार रहा है कि अनुझ दूच उसक कि पूचे उसक मेल उसका प्रम करता है कि अनुझ कैशने दूचे ये ऑई वा प्रम वक प्रमे डायूर आरणकेशनी तु आरत तम somewhere हुआ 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 है अरे क्या चाहिए तुझे इसे पैचाना यह लड़की के पीछे में पढ़ाता यह सही है लेकिन कितना भी ट्राइ करने के बाउजू दिया ही पठी इसलिए मैंने इसे छोड़ दिया प्लेस पुझा छोड़ दो और एक लड़का फेस्बुक पर उसे बहुत डिस्टरब करता भाया गंदे गंदे मैसेज भेज़ता था उसे ब्लोक करने बड़ दोबारा दूसरे अगाउंट से मैसेज भेजता था हुआ है तेरा प्रॉब्लम क्या है क्यों मार रहा हम लोगों हुआ पुआ यृआ हुआ अवग कर दोषिए त यह लड़की को नहीं जानता है, इस लड़की को पेचानता है, इस लड़की को नाम प्रिया है, आप तो बता दिया मैंने, इस लड़की को मैंने मेसेज करना कपका बंद कर दिया, सच बोल, सच तो कह रहा हूँ, सच सच बता, इतने ही पता है, मुझ पे भरो सा करो सर, एक मि कि अरो सर, मेरी बात लेकीन करो अरी बेटा, यह क्या इतना खून कैसे क्या हुआ जो नहीं माँ इतना खून बहरा है और क्या कुछ नहीं हुआ चलो हॉस्पिटल चलो मा ऐसा कुछ नहीं हुआ यह कह रहा हूँ नहीं चुप चाप मेरे साँ चलो तीन दिन के दवाई लिकर दे रहा हूँ ले ले ना ठीक हो जाएगा मैं अभी आता हूँ मा संभल कर हलो हलो हाँ बोलो नहा सुनो ना खेज रेंड शुरुति का बर्दे है सब लोग कह रहे है कि हम दोनों को आना जाए मैं आज नहीं आपाऊँगा तुम चली जाओ है इसा क्यो मैं आज नहीं आपाऊँगा कह रहा हूँ नहीं अभी तुम कहा हूँ हॉस्पिटल में हूँ हॉस्पिटल में क्या हूँ नहीं हाथ पर छोटी सी चोट लगे तो मा टेंशन में ही बहुत मेरा नाम केरती है ममी बापा मुझे माफ कर दो मैंने कोई गलती नहीं की है ना मेरा कोई बॉइफ्रेंट ना मैं किसी किसाल गूमी पर डॉक्टर ने कहा कि मैं प्रेग्नेंट हूँ कैसे हुआ मुझे नहीं पता क्या करूँ अब रास्ता समाज नहीं आ रहा मेरे पास एक ही रास्ता है बेचा हां मा तुम आओ इस लड़की को हमने अभी दिखा दा कुछ नहीं हो आओ अओ अओ चुपराओ मा कुछ नहीं होगा आओ वह लेगर टैक्सी आओ मा बैठो ना बैठो संभल के आओ कि भाया पानी की बॉतल है यह सर देना वो लड़की कैसे हुआ पहले प्यों मा पानी प्यों आराम से मम्मी पपा को मुह नहीं दिखा पाऊंगी किसी भी तरह मेरा एबॉर्शन करवा दो ऐसे डॉक्टर से उसे कहते मिने सुना था तुमारे साथ कोई होना चाहिए तभी मैं एबॉर्शन कर पाऊंगे ऐसे डॉक्टर कह रहे थी मच्या अगर ऐसे जान देने लगी तो हम जैसे माता पिता कैसे जीएंगे बेटा क्या होगा उनका जो अपने बच्चों को अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करते हैं क्या कहूं कि बेटियों का अच्छी तरह से पालन पोशन करना यह कोई मामुली बात नहीं है अगर हमारे साथ है मा रुक जाओ मा हमारी प्रिया सोना है ऐसी परिस्तेती कभी आने नहीं देखी राइटर जी है क्या हाँ वो रहे नमस्ते सर सर मैं हूं कंगा बैठो बेटा पिता जी ने फोन किया था सारी फॉर्मलेटी फूरी हो गई है अभी पेपर राएगा तुम उस पर साइन कर देना बाकी हम देख लेंगे ओके सरे चाय बोल रहे जबरदस्त है बिटा बहुत हासी आ रही है सर कल रात से मेरी बेटी लॉट कर नहीं आई है तोड़ा बीजी हूँ चार सो दो क्या है देख इसका कोटमेशे सबविट करने के लिए जा रहा हूँ सर 6102 इनका देख लेना दा सरा इससर इस했다 कि मिसंग ड़ sı तर किसेस्च लाइटरसाब देखते हैं राइटर शाम अ कल शाम से मेरी बेटी लापता है सर कल शाम से मेरी बेटी घर नहीं आई है अरे वाँ सर, हमारी बेटी नहीं मिल रही है और आप मोबाइल में विजी है तुम ज़रा रुको ये लीजिए आपकी बेटी का नाम आपकी बेटी का फोन नंबर आपके बेटी कौन से कॉलेज में पढ़ती है उसके कौन कौन से फ्रेंड्स हैं उनके नाम, उनके फोन नंबर उनके अड्रेस, इसमें सब लिख दीजिए इंक्वारी करेंगे, आपकी बेटी अगर मिल गई तो आपको इंफॉर्म करेंगे अहां ठीक दिया है सर थोड़ा जल्दी ढूने आपको ठीक से सुनाई नहीं देता क्या मेडम कहा ना आपकी लड़की मिल गई तो आपको इंफॉर्म करेंगे, बस वो बात नहीं है सर, बता दिया है, वो लड़की है चलो चलते हैं सर, जाए घास खाने वाला जानवर कम से कम दूद तो देता है सर रिश्वत लेकर उन्हें उनकी बेटी मिल जाएगी ऐसा कम से कम भरोसा तो दे सकते थे ना यहीं आपके खर हुआ होता तो क्यों बेटा, सोशल रिस्पोंसबिलिटी ले रहे हो, पुलिस वाले के सामने बैठकर फिल्मी डायलोग मारने का मन कर रहा है हर इनसान से मैं पैसे ले रहा हूँ, मैं पैसे ले रहा हूँ, बोल रहा हो, लेकिन देने वाले के लिए तो कुछ नहीं बोला तुमने आज कल मिसिंग कंप्लेंट का मतलब है, रोड पर जो पैमप्लेट बाटते है ना उससे भी ज्यादा चीप है, आजकल जिसको देखो मिसिंग कंप्लेंट लेकर आता है, चीप लोग ये देखो missing complaint ऐसे रोज 10 complaints आते हैं ये पूरी फाइल देख लो कोई आता है मेरी कुतिया गुम गई कोई आता है मेरी बेटी गुम गई कोई आता है मेरा बेटा गुम गया ऐसी complaint लिखवाते हैं और हम लोग खाकी पहने हुए कवे की तरह काओ काओ करते हुए पूरी sincerity के साथ गलियों में घुमते रहते हैं घुमते घुमते जब ठक जाते हैं तो सब को inform करते रहते हैं पाइनली अगर हम नहीं डून पाते तो बड़ी शर्मिन दिये और दुविदा में फोन करते हैं सौरी जी आपकी बेटी नहीं मिली इससे पहले अरे रे कॉंस्टेबल जी आप हमारी बेटी की तलाश कर रहे थे क्या आपको कंप्लेन लिखवाई उसी दिन रात को मेरी बेटी वापस घर पर आ गई आपको inform करना हम लोग भूल गए सौरी सर और फिर फोन पर जोर दोर से हसते हुए फोन कट कर देते हैं बेटी वापस आई तो हमें नहीं बताना चाहिए कंप्लेन लिखवाना जरूरी समझते हैं सार, साइन जए जए रिक्षा रिक्षा, वानवान देपल जाना है मैं देपार्टमेंट से गाल कर रहा हूं आपके बेटी मिसिंग है से कंपलेंट दी थी ना क्या हूआ शर उसी दिन मेरी लड़की वापीस अगे थी और जिस में रेक्षा रहा आप शर्टो प्लीज शर्टो रुखो रुखो ना प्लीज सार बेटा मेरी बेटी होस्पिटल म कर दो कर दो कर दो अरे कुछ नहीं है, छोटा प्रॉब्लम है, हाइपोग्लेसोमिय कहते है इसे, ज्यादा फिकर करने की ज्रोफ नहीं है, बॉड़ी में शुगर लेवल जब कम हो जाता है, या फिर सोडियम लेवल अचारा कम हो जाता है, तब ऐसा होता है, लड़की को अच्छी से हल्दी खा ठीके मैं जेता हूँ, हालो सर, उस दिन क्या हुआ था, एक्चुली उस दिन मैं आननगर के बस टॉप पर वेट कर ली थी तो बहुत वीक्निस महसूस हूई सर, ऐसे मैंने आखे बंद कर लिया, उसके बाद पता नहीं क्या हुआ, उठके देखा तो बीश रोट के पास एक कॉसा हूस्पिटल में थी और प्रेडना हूस्पिटल, सर, नमस्ते सर, आप, मैं, किर्टी के बारे में बात करने के लिए, बैठो, सर, आपके बेटी कीरती, पानी पीना चाहोगे, एक गलास पानी लाओ, आपके बेटी के बारे में बात करने के लिए, पहले पानी पीलो, किर्टी की मौट से पहले, तुम चले जाओ बेटा, वो बात नहीं है सर, मेरी बात क्या बात नहीं है बेटा, मेरी बेटी किसी के साथ गौंगती थी, और वो पेट से भी थी, फिर उसने हमें दोका दिया, यही कहना चाहते हो न तुम, तुम से पहले यहां पुलीस आ कर गई, उन्होंने भी यही कहा, रोज सुबह मेरी नींद खुलते ही सब यही सवाल पूछते है, रोड पे चलने वाला हर इनसान मुझसे यही सवाल पूछता है, सुन सुन कर मेरे कान पक चुके है, मैं दुखी हो चुका हूँ, आखिर तुम यह सब क्यों जानना चाहते हो, उसके बारे में जब तक, हर इनसान तरह तरह की बाते नहीं बना लेगा, तो नींद नहीं आएगी क्या, यह क्या है सर्थ, यह मेरी बेटी की रिपोर्ट है, जब तीन मेहने पहले वो चक्कर खाकर गिर गई थी, तब किसी न उसे हॉस्पिटल में एड्मिट करवाया, उसी से संबंधित रिपोर्ट है यह, मा, मैं जब यूएस में था, तब प्रिया हॉस्पिटल में ऐसा आपने काहा था, क्या हुआ था? हम् जी कहिए? है, तीन मेने पहले कोई साधना नाम की लड़की यहां पर एड्मिट हुई थी, एक मिनिट, एड्मिट हुई थी, किसे न एड्मिट किया था? एमरजनसी में एड्मिट हुई थी, एमरजनसी मतलब यूचुली एम्बिलेंस लेकर आते हैं, एम्बिलेंस के डिटेल्स दे सकते हो क्या? आप पुलिस है क्या? अजी नहीं. सॉरी जी, डिपार्टमेंट के अलावा हम बाहर वालों का इंफिर्मेशन नहीं देते हैं. एक हफ्ते पहले लक्षमी नाम की किसी लड़की को यहां एड्मिट किया था? एम्बिलेंस से लेकर आये थे. एम्बिलेंस डिटेल्स आप कुछ दे सकती है? सॉरी सर, हम डिटेल्स नहीं बता सकते. पांच बहने पहले मोनी का नाम की लड़की हैं एड्मिट वे थी. वन मिनिट्स फाइव मन्स अगो? यह. एम्बिलेंस लेकर आये थे. एम्बिलेंस में क्या? यह सर्या. एए, बात सुन. कल का दिन मुझे सही नहीं लग रहा है. कली का दिन सही है. कल सब के सब विसरजन की जल्दी में रहेंगे. कल एक मचली को पकड़ नहीं होगा मैं. कल एक दोहा है. बोलो ने हां मैं बाद में कॉल करूँ क्या है अगर कुछ बात निया तो क्यो मुझे इतनी बार फॉन कर दिघू नहीं ये मरी फ्रेंट शृतिया ना वो चकर आकर गए उस से घो से वासिपटल या उसी की बारं में बात किर कर रहे थी बाद में कॉल कर रू क्या है वहाँ मैंक क्लिए एक एक बोलिय के यहां एक वाइट्रिस प्अपने कि आए थी आपने देखा क्या अच्छा वाइट्रिस वालाइ वह अभी थोड़ी देर पहले चकर खाकर गे हम लोगों हॉन्स кो कॉल किया हैं का वो देखिए लड़की को लेकर ज़ा रहे हैं Shruti! Shruti! तेंशन में हुमें, कि अब तक उसे लेकर क्यों नही आए? यह भी अपिटे लेका बिल्कुल, एंबिलेंस पर में नाम देखा था? अपनी आंख लेका था? बिल्कुल देखा था. हेलो, टेक्निकल डिपार्टमेंट कहा है? टेक्निकल डिपार्टमेंट कहा है? उस तरफ, सर. साई, सर को जो भी इंफार्मेशन चाहिए, देदो. ठीक है, सर. ठीक है, सर. आपके पस अंबिलेंस कितनी है? नौ है, सर. सबके ट्रेकर्स हैं, ना? है, सर. ओपन कीजिए. एक यहीं पे बाकी सब रनिंग में, सर. मॉल के दूसरे तरफ समंदर है. शहर में हर जगा वी सर्जन की भीड है. मेरे मुताबिक उनके पांच किलोमेटर से ज्यादा जाने के चांसेस नहीं है. मॉल से सब डैरेक्शन में पांच किलोमेटर का सरकल बनाओ. क्या सर? मॉल से सब डैरेक्शन में एक पांच किलोमेटर का सरकल बनाओ. ओके सर. सर पांच रनिंग में हैं. नेहा, डैरेक्शन बताओ. ओके. सुनो, वो लोग दसपना से लेके जगदंबा जंक्शन की तरफ जा रहे हैं. ओके. यहीं पर हूँ. अब एम्बुलेंस को क्यो रुका रहा है? कौन है तू? अरे कौन है भाई? नेहा, शुरूती इसमें नहीं है. अच्छा, अभी-अभी एक एम्बुलेंस ने सिटीपुरम जंक्शन क्रॉस किया है. ओके-ओके, जा रहा हूँ. सुनो, सुनो, संपत्विनाय टेंपल से लेफ्ट लेलो और फ्लाय ओवर पे जाओ. फ्लाय ओवर? ओके. वो तुमारे सामना ही है. हाँ. बस सौ मीटर की दूरी पर हैं. जागा? सौ मीटर की दूरी पर? हाँ. खोलो. रुक जाओ. नेहा, इसमें भी नहीं है. मेडम, रेल्वे सेशन के पास. अच्छा, रेल्वे सेशन की तरफ एक और आम्बुलेंस जा रही है. नेहा, लेफ्ट या राइट? लेफ्ट, लेफ्ट लेवो. ओके. वो तुम्हारे बहुत पास है. अच्छा? ए, कौँआ है रदू? नेहा, इसमें भी नहीं है. आलिपुरम जंक्शन पोस्ट के पास एक एम्बुलेंस बहुत देर से रुकी हुई है. इसमें कोई भी नहीं है. नेहा, इसमें कोई भी नहीं है. ओ भाई, कौँ है तू? मौल से चिस लड़की बलाए, वो कहा है? कौन सी लड़की? मेरा काड़ी खराब हो गया, मैं कबसे इधर ही हूँ? लेसर, लेसर. हाँ, बुलो. रोजल की तरफ एक अम्बुलेंस जा रही है. ओके जा रहा हूँ. राइट ले लो. राइट में. वहाँ से स्ट्रेट जाओ. यहाँ से लेफ्ट. लेफ्ट ले लो. लेफ्ट क्या? वहाँ से स्ट्रेट जाओ. अरे, वाइव यहाँ स्टॉप्ट? नहाँ यहाँ पर डेड एंड है. कुछ तो सोचो, अपने पास टाइम नहीं है. अच्छा सुनो, अम्बुलन सिगनल के पास रुकी है. प्लीज मेक इट पास्ट. वीगा जा रहाँ. कर दो कर दो कि शो राखंट कर दो सु आप आप भोलो निया अब़िलेंस बाहां से आके पड़ रही है अरे रुको एम्बिलेंस से तुम आगे चले गया हो उनके आगे किसे जारो हाँ तुम आगे चले गया हो तुम्हारे आगे कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे पीछे पीछे जा रही है खाय मीचा है फिल्पेस आगे तुम्हारे रही है तुम्हारे नहीं हो पुम्हां, पुम्हां बन्वां अेखियो आआई पुम्हां, पुम्हां पुम्हां, पुम्हां शबनार में अजदाना स्रावी अज़ अजाराई क्यों अब दू? यहाई! नश्ट करे यप नुहु तुमारे नापी नाश गरे क्रोगने दू होके तो गुटी दे है बापी को तो गुटी दे है बापी को प्सक्रादे दू शक्ति को दिखा ए रग्ता है कोई बड़ी मचली है अटियांदी का लो एई इसको डिखिर जब अगुष! शक्तुपाता शकरे पीर कुपरा सब्सक्राद कुदिर मेले लोग की रख्शकरे अन्ने की रह पचले स्वर्मोशाना यह भागिया से जा निकलो निकलो अन्ने की रहता निकलो रहता लेकलो कर दो के रहता निकलो जाल बायां है गल्य वुड़ार से मैंशाना की रख्यान उक्पलाद की रहता है जाल थे लेकलो अन्ने की प्लेवन कर दो कर दो कर दो कर दो ऐस लड़की को जांता है कि इस इसा लड़की को ठाने वाया हूसर मैं जोड़ने को कहा है छोड़ने को कहा पूंदर मा कि कसम खा को सर्षी है और मझे को से किस काई अपासेर कुछ थे चुट्वने को कहा काзд कि अपष्ट किसका हाग और इसका पीचे किसका हाग और इसका इसका किसका कि नहां मैं अभी आता हूं हुआ है कि नगता है कोई बड़ी मचली है अध्यां दिका लो इसको भी काटेंगे आज इस नड़की गोठाने ओला पही हूं सर बैसे देरे के बाद चोड़े को का चोड़ दिया मैंने समंदर माखी किसम खादो सर्थ दोक्तर साब एक पोस्मोटम केस आया है एमर्जनसी है देख लीजिए ना आफ्टर सिक्स पीम पोस्मोटम मैं नहीं करता है बता है ना आइम सॉरी सर फ्लीस सर थोड़ा अर्जनसी है फ्लीस सर जज़ की बेटी है सर अचहे इसलों सर थेया इसलों सर फ्लीस ना भूलिजनसी भीए अवे अधर घ्रद्द्ध कि अधर स्टाना तया है वड़ेशे वेल मैंद्धे साथ जब करता है दूद्धे साथ एवेल मैं आव खाद्ध आपकर ना थोड़ेशना अजिसैं तक्षाव यूडे सहीं आव थ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो थोड़ा और मिश्डा होती दो आच्छा होता कि अख़ एंग, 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 कि अख़ एंग क्या लाश के साथ इंसान की इच्छा पूरी होनी जरूरी है वो जिन्दा हो या लाश हो कुछ फरक नहीं पड़ता हावस पूरी होनी चाहिए कुमार आगया आगया चलो आगया डेनियल पावार अरे गधे के बच्चे आया हूँ कहे भीना जा क्यो रहा है तुम बोलोगे तो ही मैं लिखूंगा ना इतना बड़ा इंसान जब जा रहा है तो बोलने के क्या सवरूत है चाचा लिख लो जोजब आहू माधब आ जा रहा हूं चाचा जी यह सब क्या है सब आने की बद करके जा रहे हैं आपके यहां कितने लोग हैं पूरे यहां कुल मिला कर 390 लोग रहते हैं उन में से 207 लोग तो मचवारे ही हैं तो फिर सभी लोग समंदर से आ गए हैं क्या यह लो दादा जो मसली आपने वागई थी जाकर माजी को दे देना अरे रामू वो दाविद रवी चंदू आरिया दो दिन से दिखाई नहीं दे रहे हैं तुम्हें समंदर में दिखाई दिये थे क्या पता दादा मैं समंदर के उस तरफ गया था वो दूसरी तरफ गया हो मुझे कुछ ने रता है ठीक है पूरा बारह लोग आना चाहिए यह लफंगे कब आएंगे तुम्हें काम करो बेटा कल सुबह सुबह ही आ जाना और अपना काम कर लेना चलता हूं बेटा हूं बोलिये दादाजी वह लड़की नए रहने दू आज का हो गया बात वो नहीं है हमारे लोगों को किसी ने अबुलेंस रोक कर मारा ठीक है घारा ओन लोगों को भी लेके आ कौन हो बेटा तुम सर शिवशक्ति ट्रैवल्स पीछे वाली बिल्डिंग है मोगे सर थैंक यू चलो यही है वो नमस्ते मालिक आप हमारे बगवाने सर आप कही कारण हमारे बच्चे कौनेंटी स्कूल में बढ़ रहे हैं हाँ फर्स टाइम सभी मिलकर घर आये है आओ मिलकर खाना खाते हैं अले आपके साथ नहीं सर इतने दिन मेरे लिए महनत किया मिलकर खाना भी नहीं खा सकते हैं गया प्लीज बैठो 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 प्लीज तुम भी प्लीज बी कांफरिटबल दाद अजिंगी हाँ हाँ देता हूँ यह तुम लोग के लिए स्पेशली बनाया है खाओ कमान कमान खाओ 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 शर्माओ मत खाओ असर में क्या हुआ मालूम नी सर उसको दापुर पैचेंद भी नहीं है जोर से आगे टक्कर मारा हाँ सर मैं समझ गया इनके साथ अच्छा रिष्टा बनाके उन्हें मरवाना है क्या आप पिल्कुल चिंता मत किजिए सर इस बार उसे छोड़ेंगे नहीं मार डालेंगे हाँ हाँ मार डालेंगे मार डालेंगे खाओ उसे मुझ तक पहुचने का जरिया यही लोग है इसलिए इन सब को खाने के बाद मार डालने का सोच रहा हूँ खालो खालो खाने के बाद ओ कम आन प्लीज खाओ अरे यह चिकन क्यों नहीं लिया खाओ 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 शर्माओ मत अर्माओ यह खाओ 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 भॉ खाओ खाओ अझाओ, अचल भॉपए mर खाल एम जाओ, जाओ प्राइफ, अच अपट एम प्राइफ, अच्ट इस प्राइब कि अगाई, कि दोगा खुआ हो रादान कि अफृट गवाई कि अगई खुआ हो बगाई खरना, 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 जड़े खरना, जचित बगाई खरना, जबाई और अटूँगा, चिए ते लूगा, ते लूगवा。 कैने लूप्टरोब। कैने लूपफ यूफफ कैने लूपफ देखा, बहुत मेरे हाथों से अच्छा, तु अपने हाथों से ही अपने आपको मार दे ये कितना बड़ा दरिंदा है भगवान, सारे कौरूओं की क्रूरता से भी बढ़कर इसकी अकेले की क्रूरता है हे भगवान को कि अचाओ आदे वो मेरे मामा का बोट उस पर मत बैट है अच्छाओ नीचे ही उतर रहा हूँ ना में इस तत्किक ऊठाने वालं प्रक्राइब अ सब्सक्राइब कर रहा है ये ये मेरे मामा की बोट है उनका खर पता है क्या ये थूर चल इनको दिखा के आते हैं और किना दूर है? नहीं पहाँ भाईया. मामी, आप चो कोई मिलने आया है. मैं एलेक्शन सर्वे की तरफ से आया हूँ. एक बार आप अने पती को बुलाएंगी. वो घर पे नहीं है. दो दिन पहले मशली पकड़ने गए थे. मेरे ख्याल से एक दो दिन में आ जाएंगे. एक गलास पानी मिलेगा? हाँ, हाँ. अंदर आये साब. आये. ये लीजे साब. राज अमा, पूल ले लो. रुक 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 आती हूं मैं. आप बेटिये साब, मैं आती हूं. ये। गड़ी, खो गए. मा हलो बेठा कहा हो मैं बहार हूँ बढ़ा सासुमा ये कितना क्यूट लग रहा ना इस फोटो में प्रिया जब पैदा हुई थी तब लिया था ये फोटो प्रिया को उसकी पिता से पहले और कोई नहीं देखे इसके लिए दर्वाजा बंद करके पिता के आने तक वही पर खड़ा था वो है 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 अब आने से पले डोर नौक करके आ सकती थी हमारे बीच पे फॉर्मालिटी से ये मुझे पता ही नहीं था सॉरी मेठो मैरे जो गिफ्ट दिया वो पसंद आया देखा निया बहुत बढ़ी है जूट उनसे बोलो जो तुम्हें जानते नहीं है उनसे नहीं जो तुम्हें जानते हैं वो मैं busy था इस लिए देखा नहीं देखा, तो नहीं बोला चाहिए था देखा ऐसा जुट कि बोला? नेहा वही तो कह रहा हूँ कुछ काम था इसलिए नहीं देखा, let me see, अभी देख लेता हूँ, लाओ अरे कह रहा हूँ नप, लाओ ना देखता हूँ बहुत अच्छा ह। क्यों इतना वियर्ड बिधीव कर रहे हैं तुम ? मैं कहां वियर्ड बिधीव निया live कर रहा ह। कर रहा हूं नॉर्मल यह नियुका तो कहते हैं नेहा यह भाई निया वह हो गया है हर बात तुम फोन करके बताते हो अभी फोन करती हूं तो मैं अभी बिजी हूं बाद में फोन करता हूं ऐसा कहके गुस्से में फोन रखते हूं बहन की शादी के बाद अपनी ही शादी होगी ऐसा कहके कितना खुश हुए थे अब वो खुशी किदर है बताओ मुझ कि तुम मुझे चोड़ना चाते हो अगर बीच में ही मुझे चोड़ना चाते थे तो शादी तक बात क्यू ली कर आए तुम मेरे घरवालों को क्यू मनाया तुमने आखिर कुछ तो बोलो तुम मेरी हालत तुम्हें समझ में आ रही है तुम्हारी भी तो बहन है ना अगर उसके साथ किसे ने ऐसा ही किया होता तो तुम क्या बताओ मैं तुम्हें शादी से दो दिन पहले मेरी बहन मरने जा रही थी ये बताओ तुम्हें शादी से पहले वो प्रेगनेट हुई वो कौन है या पता नहीं ये बताओ में तुम्हें कुछ कुछ बातें प्यार करने वाली लड़की से ही नहीं खुद की मा के साथ भी शेर नहीं कर सकते मेरे हाथों से मैंने प्रिया का अबाउशन करवाया मौत से भी बड़ी ससा है वो अरे उस पर जो गुस्सा है वो मैं किसे बताओ उसके खुश रहने के लिए मुझे चुप रहना पड़ा और तुम मुझे पूछ रही हो बताओ मैं किसे बताओ किसे बताओ खुश्या में हर पर डूबी रहे चुना सके तुझे कोई गम मेरी कमीना महसुस हो तुझका मेरी बेहना मेरी दूआ साथ रहे तेरे साथ रहे मेरी दूआ मेरी दूआ साथ रहे साथ रहे मेरी दूआ याया आरिम स्टार्ट हो जाएगा दी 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 सुनो ना आजा बहुत अच्छे लग रहे हो खंच्यू पर आपने जो डीओ लगाे वो बिल्कुल अच्छा नही है आपके लिए मेरे पस अच्छा दीओ है ये लीजे अच्छा है डोसो की है दीदी पर मेरे पास तो पांच्छो का नोट है मेरे पस छोटे नही दीदी थम रख लो ठांक्स दीदी प्रमुक व्यापारी व्योंकेश रगुपती राजू प्रभावति की बेटी सौम्या का अपरन हो चुका है पुलिस का मानना है कि ये व्यापार में हो रहे जगडे की कारण हुआ होगा सुनो एक बार न्यूस देख लो शहर के कमिशनर राजना ठाकूर खुद इस केस की तहकीकार कर रही है शहर किया जिंदगी है करोड़ो रुपे का खरचा करे बंगला पानाता है और एक कप कोफी नहीं पिला थे ऐसे बच्चों का ध्यान ने रखेंगे तो बच्चे भागेंगे नहीं तो और क्या करेंगे भाई एक चाय दे ना एता हूं क्यों भाई इतने गुछ से महीं क्या बदाओ भाई लड़की को गुम हुए छे घंटे हुए इतनी देर के बाद कंपलेंट कर रहे है छे घंट में तो लोग भारदेश चले जाते इतनी तो समझ होनी चाहिए वैसे तो हमारे ओफिसर को सु यही है हमारी जिंदगी जाय पीने तक का टाइम नहीं है छी यह कोई काम है इससे तो अच्छा घर जमाई बन जाता है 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 तुम मैं सौम्या की फ्रेंड वांकल आंटी कहा है ऊपर जाओ वही होंगे ओक्या अंकल अ बेटा एक मिनिट अ आंटी ने सुबह से कुछ नहीं खाया बेटा ट्राइटू फीड हर सम्थिंग ओके सुनो पर उस लड़की के रूम है हाँ गट वो लड़की कौन सा फोन इस्तेमाल करते मुझे किसे पता होगा बेट के बगल के सॉकेट में किसी ना किसी कंपणी का चार्जर होगा देखो हाँ दिखाई दिए एक मिनिट उसके पास आइफोन है आइफोन यूजर सभी उनके बैककप के लिए लैप्टॉप या फिर आइपेड में वो आइक्लाउड में लिंक करते हैं वहां पर है क्या देखो हां यहां यहां पर लैप्टॉप है ओपन करो एक पासवर्ट मांग रहा है पासवर्ट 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 अब बगल में क्या रखा है डॉल्स पैं 5004 ट्राइ करो मुझे क्या पता उसके कार का नंबर है 5004 यह भी रॉंग पास्पर है आपकी बीटी की परस्टनल चीजने जेक करनी है शान्ती हाँ साब इन्हें सोमिय के कमरे में ले जाओ तेंक यू सार चलिए साब यह भी रॉंग पास्वर्ड है एक मिनिट लाइन रो इंस्टाग्राम जस्टन ट्राइक करो जस्टन जस्टन ट्राइक करो हाँ अबन हो गया यस अब सारी इंफोर्मेशन मुझे जल्दी से फाववर्ड करो हाँ हाँ उस तरह मेंसाब उस तरह मेंसाब इंए इंए आर हुआ लन हाँ सम्या के बारे में कुछ पता चला? नहीं मैडम, इन्विस्टिगेशन चालो है ओके उनके चीज़ें थोड़ी चेक करनी है या थैंक यू मैडम हे बेबी, कितना समय? कहा हो तुम? और आते समय रेड बुल लाना मद भूलना आपका कंट्रोल लूँ का है? उदर सर वो फर्स कैमरा उपन करो हाँ, ओके सर सेगंड खोलो हाँ हाँ पार्किंग का कैमरा उपन करो हाँ, करता हूँ, सर लड़की यहीं से बाहर गई है पर अमे ठीक से देखता है सीसेटीव फुटेज एपर चेक करनी है आप को नो? मैं मेडिया, उनके साथ आया हूँ ऐसे? हाँ चली मेरे साथ ठीक है अमेल, झाल खिरणा करना कैमरा उपन करना कैमरा खिरा केमरा उपना यह नरा यह पन करना रिको अर्ग जूम करना यह लड़का कौन है? यह जिनल के पास पूल बेसता है ताइक्यो यह लड़की को देखा है? कि हादेखा भैया इसे मैने इसे भी बेचा तुम स्प्रेभी बेचते हो नहीं भैया इस दिन उस चाचा जी है क्या हो चाचा मेरा सिर घुम रहा है यह बेच सकते हो क्या है तुझे मैं पचाास देता हूं ठीक है दो ठीक से देख ये चाचा जी वही है हाँ यही है भी याद करके बोल यही है क्या यही है भैया मुझे ठीक से याद है वह जाग ठेकने वाला और इस पुठी का संबंध है यह मिला तो समझो पुठा मिलगया चाचा जी क्या हुआ बेटा उसी दिन बताया था ना मैंने और बारह लोग आने वाले थे सभी लोग तो आ गए लेकिन ड्रवी, चंदू, डेविड, आरिया आए ही नहीं हफता भर बीट गया और उनके आने की उम्मीद भी नहीं लग रही इसी लिए सभी औरतें रो रही हैं फेक ना ये कोई छोटी बात है क्या बाहर मामला कितना घरा में देखो आँ बहुत करम है इसलिए थंडा उने से पहले जल्दी पी ले प्रभू प्यापारी ग्योंकेश रेभूपती राजू प्रभावति की बेटी सौम्या का अपरन हुचका है पुलिस का मानना है कि ये व्यवार में हो रहे है जंगडे की कारण हुआ होगा की ए तुझा द्रग्स की आधत है किया Are you a drug addict? तुझे ही पूछ रहा हूँ ए है ड्रग्स लिया था है तुने? हलो? हॉट? ए है क्या कर रहा है? शीजा ट्रॉग आधिर ट्रॉग एडिक्स को नॉर्मल डोस देते तो काफी नही है इसलिए वो होश में आ गई इसने मुझे देख लिया अगर में बहुर गया तुमें पकड़ा जाओंगा मुझे जेल नहीं जाना मुझे जेल नहीं जाना आइनी डु केलर इसे में जिंदा नहीं छोड़ सकता आइ तू पागल होगे क्या कर रहा है रुको! इसे मेरे बारे में पता चल गया है. इसे जिन्दा नहीं छोड़ सकता. बार डालेगा क्या? तो इसे छोड़ दू क्या? इसे छोड़ने का मतलब एड्रेस, टोर नमबर के साथ दे दिया समझो. इस लड़की को अगर मार दिया, तो प्राब्लम हो जाएगी. छोड़ दूँगा तो यही भार जाने के बाद और बड़ा प्राब्लम खड़ी कर देगी. तू जल्दबाजी मत कर. सोचते हैं. अफरन करना गलत नहीं है. सबूत छोड़ना गलत है. इसलिए इसे छोड़ूँगा नहीं. तुझे समझा रहा हूं, समझ में नहीं आ रहा. मैं जो कह रहा हूं, तुझे समझ में नहीं आ रहा क्या? तुझे अल्रड़ी कहा राक्षस और भगवान को. जन आखों ने देखा उसे और कुछ देखने का हाक नहीं. नहीं. पकड़ा जाएगा. पकड़ा नहीं जाओंगा कहाना? कौन तुम? बात कर रहा हूं, समझा. शुश। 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 तुने बहुत बड़ी गालत ही कर दी. इतने दिनों से लड़कियों को लाकर, तेरी जरूरत पुरी होने के बाद उन्हें हॉस्पिडल में छोड़ देते थे. जिन्दा रहती थी, इसलिए किसी को कुछ पता नहीं चलता था. अगर ये लड़की नहीं मिली तो पुलिस अलर्ट हो जाएगी. अब इस लाश का क्या करोगे? सिटी के कमिशनर इस समय इस केज की तहकीकात कर रहे हैं. दादा. क्या है मिटा? इस लाश को ले जाकर, पुलिस टेशन के सामने फेगे. पुलिस टेशन के आगे? अब वो घर को ढूंडते होई यहां आजाएंगे. येस. मैं आपका फोन बहुत टाइम से ट्राइ कर रहा था. लगने रहा था. ओ, सॉरी. मैंने फोन नहीं देखा. आपको न्यूस पता ही होगा. बॉम देवा रगुबती राजु की बेटी को मार कर पुलिस टेशन के आगे फेग दिया गया. उसकी बोड़ी को आपकोई अटॉपसी करना होगा. ओ, ओके. आप चलिए. मैं आता हूँ. ओके. ठेंक्यू. डॉक्टर मनोज कुमार. मरने वाले को बचाने के लिए, इस शहर में सौ हॉस्पिटल है पर, मरने के बाद भले वो सीम हो या सीम का बेटा हो, उसके लाश को मेरे पास ही लाया जाता है. Now, do you understand? मेरे पूरे करियर में एक बॉड़ी का ओट आपसी करते वक्त. First time मेरे हाथ काप रहे थे. एक बड़े रोड से सरपर मार, मार के उसका अफसार बुरी तरप बुड़ दिया. Definitely he's not a human. मार के लाश को पुलिस टेशन के सामने ही फेग दिया मतलब. Look at his bloody confidence. उसे किसीने पकड़ा नहीं इसलिए. खुला चैलेंज कर रहा है. I request all the police to find him immediately. Police Department को 100% मेरा support रहेगा. Future में ऐसा कभी भी कुछ हो जाता है, तो मेरे पास ही आना. My deepest condolence to her parents. I am so sorry. Sir, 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 sir. Please... Sir, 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 sir. Thank you, sir, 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 sir. You are officially insane now. तोस लडकी को इसी भी तरह नहाई मिलना चाहिए. यह गुम हुई लड़किया, साथना, कृती, सौम्या, इन में से हमारी प्रिया भी थी, ऐसे कितनी सारी लड़किया, हमेशा गुम हो रही है, असल में बात यह है कि इन में से किसी एक कभी, प्रोफेशनली या फिर परसनल, कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है, वो लड़की को सिलेट करने के लिए भी, कोई पैटन फॉलो नहीं कर रहा है, वांबे कॉलिर में गुम होने वाली क्यूर्थी, उसे कह एक ही रीजन से, हाइपोग्लेसीमिया, मतलब शुवर लेवल्स टाउन होकर, विदिन नो टाइम बॉड्य दी हाइडरेट होकर चक्करा कर गीर जाना, एक या दो लड़किया इस प्रोब्लम से एडमिट होती, तो में इतना ध्यान नहीं देता, पर एडमिट हुई हर लड एक इंसान का वेट कम होने के लिए, यह ड्रक्स लेने के बाद, इंसान की बॉड़ी टी हाइडरेशन होना शुरू हो जाती है, तभी वो बॉड़ी के साथ एक घंटे वरक आउट करेगा, तो यह तुम्हें पांच घंटे का रिजल्ट देता है, वर्ल्ड मेडिकल हिस्ट इल्लीगल कहकर बंद कर दिया, जहां जाओं वहारास्ता बंद पड़ा था, एक दूसरे से संबन ना रखने वाले इंसान, मचली पकड़ने वाले मचवारे, शकुनी के जैसा एक बुठा, यह सब के वाले एक नाटक के बात रहे हैं, इन सब को एक ही स्टेज में खिलाने अला कोई आरिजन नहीं है, बलके गुरुक्षेतर को अपने हाथ से घुमाने वाला श्वत्थामा है, असल में हमें सारे मिलने वाले लोग सच कह रहे हैं इस बात की क्या गैरंटी है, मैंने उनकी बात सुनकर भरुसा नहीं किया है नहा, आखे, उनकी आखे जूट नहीं क एक हाथा हुआ है, शहर के बीचो बीच होने वाले वाईजर सेंटर मॉल में कुछ लोगों ने संध्यानाम की लड़की का अपरण कर लिया था, और खबर ये है कि सर, कौन है आप मुझे आपका CCTV फुटेज देखना है, सॉरी सर, इट्स कॉन्फिडेंशियल, आपको नहीं दिखा सकते, दस हजार, सर, ग्यारा बचे मेरी शिफ्ट खतम हो जाती है, आप 10 मिनिट पहले आजाओ, मैं दिखा दूँगा, हलो, हलो, नहा, फोटो आगया क्या ना आगये ह reuse to time, मैं जैसा कहता हूं है इसा क्यों मैं जैसा कह रहा हूं हो करो सकंठ थ् congestion नोز भी projection इस लड़की को फॉल्व पलोव प्भरो ठीक है सार, नेक्स्ड रोग रोग पॉस करो जून करो उस बुट्टे को फॉलो करो उस बुट्टे को फॉलो करो सर वहाँ पर कोई कैमरा नहीं है कैसे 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 बैक बैक करो और बैक और और ओके सर बुक जो उसे फॉलो करो फर्स फ्लोर फर्स फ्लोर यहाँ पर कैमरा नहीं है सर कार पार्किंग पार्किंग में पॉस करो शिवा शुक्ती ट्रैबल्स पार्किंग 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 जाए पार्किंग इस्टाव पार्किंग आए पार्किंग आप दोक्टर मनुष कुमार है ना? यस आपने सौमय का पोस्टम था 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 ना? या उस केस के और मुझे कुछ इंफोरमेशन चाहिए अप पुलिस में के? नाइ सर पर मुझे है यपोमिसिन नाम के ट्रक्स के बार में चोटे इंफोरमेशन चाहिए ओके यह जए हैं लट में में कोफी फोर यू हम कम इंसाइड हम सर आप अलगाद कोफी सर हमारे शहर में जो किड्नैप हो रहे हैं और हैं अप अपने संबंध इसा मुझे लग रहा है सर अस दिन अपने सौमय के बाड़ी का पोस्टम था इस ड्रक से संबंदे थे कोई ट्रेसस मेले थे आपको कौफी पीते वे बात करते हैं सेट कौन है वो पागल है महरने के लिए खुदी आया है पहले से क्या रहा था ना अब क्या करोगी एक्सक्यूज मी सर यह मेरी दादाची है और देखाई नहीं दिये हैं घरवाले बहुत टेंशन में है सुनो मैंने पुलिस टेशन में कमपलेंट कर दी है मैं बताऊ सुनो कोई पुलिस टेशन के सामने लोडी पेकर चला गया है वनने देखा क्या तुम अजर्ली उने फालो करो पॉलो करो, मैं आ रहा हूँ हाँ, हाँ, ओके कॉफी मतलब अलो बेटा, मुझे कोई फॉलो कर रहा है तुम टेंशन मतलो, जैसा क्याता हूँ, ऐसा करोगा ठीक है बेटा अब कहा हूँ एबीप रोट से उश्या जंक्शन की तरफ जा रहा हूँ बेटा उदर से लेफ लेलो ठीक है बेटा सुनो, उन्होंने उश्या जंक्शन से लेफ लेलिया है ठीक नहा अब कहा पॉषे गामत पर हूँ बिटा राम नगर जंक्शन की तरफ जाना बोलो नहा राम नगर जंक्शन की तरफ जा रहे है अब यभी पोट पे अंटर किया है पोट नेहा, उसे कोई गाइड कर रहा है, तुम अर्जंटी वहा से चली जाओ, क्या हुआ? कोई ट्रैप कर रहा है, क्या? मैं नहीं चाहता, तुम इसमें फसो, लेकिन मैं जैसा के रहा हूँ, मैं सख करो नेहाँ पोर्ट के तरफ हाँ असे करें पाइड टेडक उस ट्रॉक को फॉलाव कर कहीदारा कि अगया पिटा अभी रइट लेना ले लिया पिटा स्ट्रेट आजए स्ट्रीट आजए आ रहा हूँ, पिटा सास्ट फास्ट आ रहा हूँ पिटा स्टॉब ठीक है, बिटा यह मेजी आए पिख्टा है मेरे हमने से अरहा है अ बिट हो सामने आगया सामने आगया बिटा वे मुझे भचा लो बिटा रंगया मै्डिअ वह नाश आगया मुझे लिघा ओंगया लॉठेल हुर झाल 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 बखाओ बखाओ प्राओ झाल वी या गड़ से बसे हाँ यह कार नमर किसका है पता है? यह तो दॉक्टर मनुष कुमार कार है सर हुआ है हुआ है हुआ है कर दो नहीं। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो वेल्कम डॉक्टर मनोज कुमार सफेद कोट में बहुत अच्छा खेल खेलते हो अखेल पकड़े हैं वापा कह रहा था ना मेरी बात माना किया spy बस दुबारा नहीं करओंगा ना वह भपाए दूबाराने खो पापॉड भपामाद एस मत बिटा बिटा बेदा बिना मार करणा wam अगism मत परहे हो उपकर दे दो परम पर आप पर हो ठोड़े हो छोड़ करें परिये ए पराव्फ मेरी केंधा पर हो अधे अध्यonder बेटा बेटा शांत हो जाओ वो छोटा बच्चा है बेटा अंजाने में किया होगा उसे माफ कर दो बेटा आपको जो नुकसान हुआ वो पैसे से नहीं चुका सकते बेहन अगर ये बात बाहर किसी को पता चल गई तो वो कभी भी डॉक्टर नहीं बन पाएगा प्लीज दया करके बाहर किसी को मत पता ना मना मत कीजिएगा प्लीज मारा इसलिए दुख हो रहा है नहीं दर्द हो रहा है एक बात याद रखो अन्जाने में किया तो गलती है और सब जानते हुए भी करना निर्भैता होता है कितना भी महान इंसान हो जो गलती की है वो किसी को पता नहीं चलता पकड़ा नहीं जाता तब तक ही लोग उसकी इज़त करते हैं इसलिए गलती पता होने वाले इन दोनों को कितना पता है आपके साथ मार दिया जैसे आपने कहा था ना मैंने बिल्कुल वैसे ही किया पापा हाँ दादा दादा अज जाने में क्या दादा प्लीज दादा किसी को मत बताना दादा तुमने अगर किसी को बताया तो मैं तुमें भी मार दूगा दादा मैं अनाद वजाओगे दादा, प्लीज, किसी को मदद ये मद, प्लीज दादा, प्लीज, मैं आपका बेटा हो ना, प्यारा बेटा हो ना, आप मेरा ध्यान रखेंगे ना दादा, प्लीज, दादा, प्लीज तुने उन लोगों को क्यो मार डाला, बिटे? दादा, वो लड़की के साथ जब मैं ऐसा कर रहा था, तो उसने मुझे देखा. इसलिए उसने अपनी मा को जा के बताया. उसने अगर देखा ही नहीं होता, तो कुछ गड़बर नहीं होती, दादा. सब भी लोग आप जिसे देखके भी अंजान नहीं बनते ना दादा? पापा, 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 क्या कर रहा है मैं बागल कहीं के? जापा कर देखके बंदान नहीं होता है. कि और यदिय करे लादा und कि औरफ पिए बसमें यहईगा वादान वादा पीज दो फिर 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 भादा वादान प्रोच्ष इए खुष लादा हुआ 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 नही हुआ हुआ झाल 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 एर आजय को कि अवाओ connected— अब यदिता रुका रुका ये सब तुम किसके लिए कर रहे हो मुझे पता नहीं पर लड़कियों को उठा कर ले कराना उन्हें हरास करना ये सब हमारे पुरानों में है ये सब पौराने खताओं में है चलता आ रहा है ये गलत है तो कैसे और पुरान में ये भी कहा गया है कि लड़कियों से खिलवर किया तो भले दस्सर वाला हो या निन्यानबे भाई वाला हो सजा तो जरूर मिलती है और यही होता आ रहा है ईह जह जो उह जो पो भूपा बेटा किदर हो बाहर हूं पापा बुलिया ना जल्दी घर आ जाओ क्या हुआ पापा तेरी बेहन को किसी का फोन आया था घर आकर तोड़ फोड़ करने की धमकी दे रहा है जल्दी से घर आ जा पंगे उल्ष रहा हुआ ह Vince कोई पैपा टा कुब ने हो पापा पापा किसने पपटको फोन किया कोईवाच कुदि क कर रहा है विज्दोर क्या अ क्या हुआ कोई यहां और कोई और नहीं तुमारा बहां जा है लेकि ए हुआ हैं झाल झाल भूमी, भूमी जैसी मां भी होती है, बहुत सारी कठिनाईयों को सहती है, बहुत सार अभार उठा लेती है, और दुनिया में मर्द बस उस पर अपना हग चताते हैं, कभी उसकी तरह सहे कर दो दिखाओ, मर्दों के सारी मर्दान की भार निकल जाएगी, वो अपना अस्तित्व भूल जाएगे, भूमी को बचाने के लिए हर खर में एक पेड़ूगाने के लिए कहा गया है, पर मा के समान लड़कियों को बचाने के लिए कौन सा पेड़ूगा ना होगा?